Hello guys, welcome to your own channel property providers. आज हम लोग बात करने वाले हैं अफोर्डेबल हाउसिंग के बारे में। क्या गेम चल रही है Gurgaon में अफोर्डेबल हाउसिंग की, साथ साथ में किस चीज़ में लाइसेंसेस कन्वर्ट होते जा रहे हैं और जो बजट आया है इससे अफोर्डेबल हाउसिंग की क्या चर्चाएँ हैं और किस हिसाब से आप लोगों को एक और निवेश करने का साधन मिल पाएगा या ये धंधा भी ठप हो चुका है और सिर्फ और सिर्फ Gurgaon में मिडिल क्लास के लिए ख़रीदने के लिए अब कुछ भी नहीं बचेगा। क्या क्या इसमें पहलू रहेंगे सारे जानने की कोशिश करेंगे। साथ साथ में आप लोगों को मार्केट के इंटरनल न्यूज़ेस बताऊंगा कि किस हिसाब से लाइसेंसेस कन्वर्ट हुए और क्या करना है आप लोगों को, क्या आ, आगे प्लानिंग होनी चाहिए। ये अफोर्डेबल हाउसिंग सिर्फ उनके लिए नहीं है जिनके बजट में कुछ नहीं आता, ये उन एच एन आईज़ के लिए भी एक बहुत महत्वपूर्ण पैमाना है जिन लोगों को अपनी इन्वेस्टमेंट डाइवर्सिफाई करनी चाहिए। साथ साथ में उन्होंने डाइवर्सिफाई करके इससे बहुत अच्छा मुनाफा निकाला है अपने लिए। और Gurgaon में ऐसा कोई आदमी नहीं जिसके पास अफोर्डेबल हाउसिंग नहीं, चाहे वो आप लोगों का इन्वेस्टर हो या तो फिर आप लोगों का real estate एजेंट हो, चाहे कंसल्टेंट हो, व्हाटएवर, क्योंकि इसमें एक उभरता हुआ भविष्य देखा गया और जिसके पास नहीं है उसको समझ नहीं है, तो इसलिए ये मुद्दा उसको इम्पोर्टेंट भी नहीं लगेगा। ये मुद्दा समझना उतना ही ज़रूरी है जितना Gurgaon real estate को पूरा ओवरऑल समझना ज़रूरी है। बीते कुछ दिनों में देखा जा रहा है क्या कुछ लाइसेंसेस कन्वर्ट हो रहे हैं। जैसे एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि उसका लाइसेंस आ चुका है। प्रोजेक्ट 78 में था, ट्रू हैबिटेट बिल्डर था, बहुत दिनों से चर्चाएं थी कि अफोर्डेबल है अफोर्डेबल है, लाइसेंस भी आ चुका था, उसको कन्वर्ट करा लिया गया है रिटायरमेंट होम्स में, ओल्ड एज होम्स जो बोला जाता है उसमें कन्वर्ट करा के, क्योंकि उसमें पाँच एकड़ से कम का अप्रूवल आ जाता है तो उस दिशा में बिल्डर चला गया है। अब आगे वाला आने वाला ट्रेंड क्या इसी हिसाब से हम लोगों को दिखेगा रिटायरमेंट होम्स के ऊपर? क्या हर एक बिल्डर वो काबिल है क्या वो रिटायरमेंट होम्स बना सके? ऐसे ही एक दो प्रोजेक्ट और हैं। एक बिल्डर है जि, जिसने 95 में अपना लाइसेंस लिया हुआ था, वो भी कन्वर्ट होने की तैयारी में है। एक सोहना में ऐसे ही बिल्डर है, वो भी कन्वर्ट होने की तैयारी में है। तो गवर्नमेंट ने क्या-क्या कदम उठाए हैं और उठाने चाहिए इन चीज़ों के ऊपर भी, क्योंकि ये जो लाइसेंसेज हैं ये मैक्सिमम कन्वर्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। जहाँ पे बिल्डर का मार्जिन पाँच हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट मात्र है, वहाँ पे वो रिटायरमेंट होम्स लाके करीबन करीबन दस साढ़े दस हज़ार रुपये का बेच पाएगा और बना पाएगा कम से कम भी। अगर इससे कम रेट होता है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है बिल्डर के लिए भी मार्जिन निकालना अपना, क्योंकि कमर्शियल भी बहुत ज़्यादा थोड़ा है, बहुत ज़्यादा डेंसिटी में नहीं आ रहा है कुछ कुछ जगह जहाँ पे अफोर्डेबल है। ऐसा ही एक और अफोर्डेबल सेक्टर 92 में बिल्डर बोल रहा था, बट वो भी अधर लटका हुआ दिखाई दे रहा है। ये ना आने की वजह सबसे बड़ी वजह है कि पॉलिसी को रिव्यू नहीं किया गया और समझदारी से इसको नहीं देखा गया मंत्रालय द्वारा। तो ये चीज़ें हम लोगों को सबसे पहले देखनी है। इसमें बहुत दिनों से चर्चा है और अब उभर के भी आ रही है। क्या इसके दो रीजंस हो सकते हैं। पहला रीज़न तो ये लाइसेंस कन्वर्ट हुआ इसलिए अफोर्डेबल ना आई, ये एक मुद्दा हो सकता है। दूसरा ये मुद्दा हो सकता है क्या इसके सात हज़ार रुपये के आसपास पर स्क्वायर फीट रेट हो जाए। तो ये इन दोनों में से जो सेकंड वाला ऑप्शन है, अगर इसका रेट रिवाइज हो जाता है, अगर आज पाँच हज़ार रुपये, अगर सात हज़ार रुपये भी पर स्क्वायर फीट रेट हो जाता है, तो भी लोग भारी मात्रा में भीड़ लगा लगा के इसको खरीदते हुए दिखाई देंगे और शायद कुछ बिल्डर भी पार्टिसिपेट कर सके ये अफोर्डेबल हाउसिंग बनाने में। क्योंकि पिछले कुछ दिनों में देखा गया है क्या जितना भी रुझान रहा है वो लग्जरी की तरफ रहा है, ठीक है। और जो ये वाले सेगमेंट रहा है इसमें तो हमेशा अगर 10 फ्लैट निकल रहे हैं तो उसके ऊपर पचास सौ लोग अप्लाई करने वाले हैं, एक फ्लैट के ऊपर 10 लोग अप्लाई करने वाले हैं। तो जब इतनी भारी मात्रा में चीज़ें हैं और यहाँ पे सेगमेंटेड कुछ बचा नहीं है, तो अगर गवर्नमेंट सात हज़ार रुपये भी लाती है, करीबन करीबन पैंतालीस अड़तालीस लाख रुपए का फ्लैट बनता है जिसमें नाइन्टी परसेंट लोन भी होता है, ठीक है। अगर गवर्नमेंट उस हिसाब से प्लान करती है और वो रेट बिल्डर को देती है, वैसे ब्लैक मार्केट में बिकता है, ब्लैक मार्केट के बजाय अगर क्लियर विजन रखा जाए, साथ में मैं भी ये भी इसमें एक चीज़ ऐड करना चाह रहा हूँ, जैसे दीनदयाल के पॉलिसी इन लोगों ने बैन की, क्या दीनदयाल के प्लॉट्स और नहीं आएंगे, उसके पीछे एक रीज़न दिया गया कि बिल्डर अपने मनपसंद से रेट बेच रहा है, ठीक है, रेट पे अंकुश नहीं लग पा रहा, इसलिए दीनदयाल पॉलिसी बंद कर रहे हैं। मैं ये कहता हूं कि लैंड बिल्डर ने ले ली, ठीक है, तुम बिल्डर के साथ तय करो, बैठो, ठीक है, चीज़ों को सॉर्ट आउट करो, वहाँ के रेट को जांचो और रेट को जैसे आप लोग अपने वेबसाइट पे प्लॉट्स की अपने बोलियां लगाते हो, इन प्लॉट्स की भी तो बोली लग सकती है। वैसे भी तो आजकल अखबारों में बड़ी बड़ी एड्स आ ही रही हैं, क्या सरकारी आवास योजना या सरकारी प्लॉट्स खरीदे, तो आप लोग खुद ही चीज़ों को इम्प्लीमेंट करके और जन समाधान तक क्यों नहीं पहुंचते और लोगों को क्यों नहीं सुविधाएं देते। यही अफोर्डेबल हाउसिंग का भी है। अभी बजट में देखने को मिला है, अच्छा खासा अलोकेशन किया गया है पीएम आवास योजना के लिए, तो उम्मीद करता हूं कि गवर्नमेंट इस तरफ ध्यान देगी और जो अफोर्डेबल हाउसिंग वाला ट्रेंड, बहुत दिनों से मैं वीडियो बनाने की सोच रहा था, तो जो ये अफोर्डेबल हाउसिंग वाला ट्रेंड है ये आप लोगों को नोटिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ साथ में इससे लाइसेंसेस कैंसिल नहीं होंगे, कन्वर्ट नहीं होंगे और लोगों को मेरे मेरे जैसे आप जैसे लोगों को रहने का आशियाना पचास लाख रुपए साठ लाख रुपए में Gurgaon में मिल पाएगा एटलीस्ट। तो मैं यही उम्मीद करता हूँ आप लोग ये वीडियो शेयर करेंगे, जो पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इसी टाइप का इंफॉर्मेटिव कंटेंट इस चैनल पे मिलता रहता है। मिलते रहेंगे अगली वीडियोस पे। धन्यवाद।